हेलो एवरीवन, आप सभी गार्डनिंग लवर्स का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैं बात करूँगी petunia प्लांट के केयर के बारे में। ये एक सर्दियों का बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है, इसमें बहुत हैवी फ्लावरिंग होती है और थोड़ी सी केयर से आपके इस ये पौधा मई तक फ्लावरिंग करता है। तो इसका मैं एक वीडियो अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी जिसमें आप देख सकते हैं कि मई तक petunia में फ्लावरिंग ले सकते हैं आप चाहें तो। और ये बहुत ही हार्डी प्लांट आप बोल सकते हैं, थोड़ी सी ही केयर की ज़रूरत होती है, इतनी ज़्यादा केयर की ज़रूरत नहीं होती है। और ये हैंगिंग प्लांटर के लिए भी बहुत ब्यूटीफुल ऑप्शन है। अगर आप ऐसा कोई फूल ढूंढ रही हैं जो विंटर में हैंगिंग प्लांटर में लगाना चाहें तो petunia बहुत बे, बेस्ट ऑप्शन है। और इसकी सॉइल मीडिया के का मैं एक आपके साथ पहले शेयर कर चुकी हूँ कि मैं विंटर के पौधे किस तरह की सॉइल मिक्स में लगाती हूँ, उसका भी मैं लिंक जो है अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। सेम सॉइल में बस आप ये ध्यान रखिएगा कि पोरस सॉइल लीजिएगा, पानी रुके नहीं, क्योंकि सर्दियों में वैसे ही मॉइस्चर रहता है, जल्दी आपका पानी जो है इवोपरेट नहीं होता है, तो अगर इसमें सॉइल सॉगी रहेगी तो आपका पौधा जल्दी ख़राब होगा। तो सॉइल मिक्सचर सिंपल है मेरी, sixty percent garden soil, thirty percent sand और थर्टी परसेंट कंपोस्ट। आप कंपोस्ट थोड़ा सा ज़्यादा ही रखिए क्योंकि ये बहुत हैवी फ्लावरिंग प्लांट है, तो इसमें अगर आप ज़्यादा फूल लेना चाहते हैं तो इसलिए आपको इसमें कंपोस्ट थोड़ा सा ज़्यादा देना पड़ेगा। और हर पंद्रह से बीस के दिन के अंदर अगर इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र आप देते रहें तो आप देखेंगे आपके petunia में भर भर के फ्लावरिंग होगी। और इसमें बहुत ही ब्यूटीफुल कलर और दो तीन वैरायटी आपको मिल जाएँगे।
petunia में अगर आपको हैवी फ्लावरिंग चाहिए तो सबसे मेन जो आपको ध्यान रखना है वो ये है कि आप अपने पौधे के जितने भी मुरझाए हुए फूल हैं, जिन्हें स्पेंट फ्लावर कहते हैं, उसकी डेड हेडिंग ज़रूर करते रहिए। जैसे ही आपका फूल जो है वो मुरझाए उसको उस जगह से रिमूव करते रहिए। अगर आप इस तरह से रेगुलर करते रहेंगे तो क्या होगा, आपका पौधा अपनी जो एनर्जी है वो नए नए फूल बनाने में लगाएगा और आपके पौधे में बहुत सारी फ्लावरिंग देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ petunia की जो ब्रांचेस होते हैं वो टाइम टू टाइम पे थोड़ी सी लेगी हो जाती हैं, तो उसकी भी आप थोड़ी सी लाइट प्रूनिंग करते रहिए बीच बीच में। तो जैसे ही आप हल्की प्रूनिंग करेंगे तो मल्टीपल ब्रांचेस आएँगी और आपका petunia बहुत ही बुशी बनेगा और उसमें बहुत ढेरों सारे फूल खिलेंगे। अब बात करती हूँ मैं सन पोजीशन की, तो आप अपने पौधे को ऐसी जगह पर रखिएगा जहाँ इसे पूरे दिन की धूप मिले। अगर आप ऐसी किसी जगह पर रख रहे हैं जहाँ इसे पूरे दिन की धूप नहीं मिल रही है, तब भी आपका पौधा अच्छे से ग्रो तो होगा, लेकिन इसके फूलों की जो साइज़ होता है और फूलों की जो मतलब संख्या है वो थोड़ी कम होगी। अगर आपको बहुत ढेर सारे फूल चाहिए तो आप अपने petunia के पौधे को पूरे दिन की धूप में रखिए।
और पानी आप तभी दीजिए जब आपको उसकी टॉप सॉइल थोड़ी सी ड्राई दिखाई दिखाई दे। अगर आप इसमें सूखने से पहले ही पानी देते रहेंगे तो क्या होगा, आपके पौधे की जड़ें जो है रूट रॉट से गल सकती हैं। अब देखिए जैसे ये थोड़ा सा अभी मॉइस्चर है इसमें, तो मैं अब इस प्लांटर में पानी नहीं दूँगी। अब बात करती हूँ मैं इसके प्रोपोगेशन की, तो ये बहुत ही ईजिली आप इसे बीज से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन बीज से ग्रो होने का टाइम अभी थोड़ा निकल चुका है। तो आप इसकी छोटी से छोटी कटिंग भी इस तरह से ईजिली प्रोपोगेट कर सकते हैं। आप बीच बीच में, क्योंकि आप देखेंगे आपका पिटूनिया थोड़ा सा लेगी हो जाएगा, तो जब आप उसको लाइट प्रूनिंग करते रहिए, जिससे आपका प्लांट जो है थोड़ा बुशी बनेगा और जितनी भी कटिंग आपको मिले उसको आप इस तरह से ईजिली प्रोपोगेट कर दीजिए। बस थोड़ा सा जो है नोड वाला एरिया जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं, जैसे ही आप सॉइल के अंदर उसे लगाएंगे ये ईजिली प्रोपोगेट हो जाता है और कोई भी रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत नहीं होती है। स्पेशली अभी ये जो टाइम चल रहा है, इस समय आप अपने पिटूनिया को ईजिली प्रोपोगेट कर सकते हैं। ज़्यादा ठंडी में प्रोपोगेशन थोड़ा टफ होगा, फिर वैसे ये मार्च तक ईजिली प्रोपोगेट होता है। और अब एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब इस समय पानी जल्दी इवोपरेट नहीं होता है और ये जो पौधा होता है ये सॉइल के साथ लग के फैलता है, और क्योंकि इसकी जो ब्रांचेस हैं वो सेमी हार्ड है, वो खड़ी नहीं रहती हैं, वो क्यों इसीलिए इसे हैंगिंग प्लांटर में लगाया जाता है। तो आप इसमें टाइम टू टाइम थोड़ा सा नीम ऑयल का स्प्रे करते रहिए, जिससे इसमें फंगल इन्फेक्शन किसी भी तरह का ना हो। तो स्पेशली जो जो दिसंबर का मंथ होता है, दिसंबर एंड और जनवरी फर्स्ट सेकंड वीक, जब काफ़ी ज़्यादा ठंडा होता है, और उस समय आप नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर अपने प्लांट्स में कीजिएगा। अब बात करती हूँ पॉट सिलेक्शन की, तो पिटूनिया में क्योंकि बहुत हैवी फ्लावरिंग होती है तो आप इस कोई भी ऐसा पॉट ले सकते हैं जो थोड़ा सा चौड़ा हो, जिसमें आपका पौधा इजीली फैल सके। तो लेकिन जो जाड़ों के मोस्टली सीजनल प्लांट होते हैं उनकी जड़ें ज़्यादा डीप नहीं जाती हैं, तो फाइव इंचेस के पॉट में ये बहुत अच्छे से ग्रो हो सकता है। तो आप फाइव टू एट इंच के पौधे में अपने पिटूनिया के पौधे को लगा सकते हैं। इस तरह के क्यारी पॉट में या हैंगिंग प्लांटर के लिए ये बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन होता है। और अगर आप टाइम टू टाइम पे इनकी ब्रांचेस की प्रूनिंग करते रहें तो ये बहुत ही बुशी बन जाएगा और आपके पूरे प्लांटर को ढक देगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. और आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please like, share and subscribe my channel. Happy gardening to all of you.